अगर आपने pan card के लिए ऑनलाइन अप्लाई किया है, pan card अभी तक बन के नहीं आया है या फिर pan card आपका खो गया है, तो आप pan card को कैसे ऑनलाइन ही डाउनलोड कर सकते हो उसका कंप्लीट प्रोसेस यहाँ पर दिखाने वाला हूँ, जिसमें कि आप अपना पैन नंबर या फिर आधार नंबर यूज करके अपना जो pan card है उसको ऑनलाइन ही डाउनलोड कर पाओगे।
तो इसके लिए मैंने आप सभी को video के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है जिस पे आप क्लिक करोगे तो आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आप अपना जो pan card है वो अगर खो गया है या फिर आपने ऑनलाइन एक नया pan card बनाया है आपको नहीं मिला है, तो यहाँ से आप अपना पैन डाउनलोड कर सकते हो। अब pan card को अगर आपको डाउनलोड करना है तो सबसे पहले तो आप सभी को ये वेरीफाई करना है कि आपका जो pan card है वो किस ऑर्गेनाइजेशन के जरिए जारी किया गया है। अब इंडिया के अंदर तीन ऐसे संस्थान हैं जिनके जरिए pan card को बनाया जाता है। जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे होगे, आपका जो pan card है अगर nsdl के जरिए बनाया गया होगा तो कुछ इस तरीके का अगर आपका pan card आपके पास में फोटोकॉपी है तो उस पर बैक साइड पे देखोगे nsdl यहां पर मेंशन होगा। अब ये चीज मैं आपको क्यों बता रहा हूं, क्योंकि आपका जो pan card है जिस भी संस्थान के जरिए जारी किया गया होगा उसकी ही वेबसाइट से आपको pan card को डाउनलोड करना होगा। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर तीनों ही कंपनी जो भी pan card को बनाती हैं उनके डाउनलोड लिंक दे रखे हैं। अगर आपका nsdl का pan card है तो यहाँ पर आप इस लिंक पे क्लिक करोगे pan card को डाउनलोड कर पाओगे। इसी के साथ में अगर आपका जो pan card वो uti के जरिए जारी किया गया है तो यहाँ पर अगर आपका pan card की कॉपी है तो उस पर आप देखोगे तो uti mention किया गया होगा। इसी के साथ में जैसे कि अगर आपका PAN card income tax department के E- Filing Portal के जरिए बनाया गया है तो यहाँ पर आपका जो pan card का बैक साइड है वहाँ पर income tax department G O V dot in यहाँ पर मेंशन होगा। तो यहाँ पर आप जिस भी वेबसाइट से आपका pan card बना हुआ है यहाँ पर डाउनलोड का लिंक दिया गया है, जिस पे क्लिक करके आप अपना जो pan card है वो डाउनलोड कर सकते हो। अब जैसे कि हमारा जो pan card है वो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के पोर्टल से बनाया गया है, तो यहाँ पर जो डाउनलोड का लिंक दिया गया है इस पर हम क्लिक करेंगे तो हम रिडायरेक्ट हो जाते हैं इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के E- Filing Portal पर, जहां पर अगर आपको pan card को डाउनलोड करना है तो यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलता है इंस्टेंट ई पैन का, तो आपको इसी ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब जैसे हमने क्लिक किया है तो यहां पर आप देखोगे कि इस ऑप्शन के जरिए अपना जो pan card है यहां पर आप ऑनलाइन बना सकते हो। साथ ही में pan card जारी होने के बाद में अपना जो pan card है यहां से डाउनलोड कर सकते हो। यहां पर आपका जो pan card है वो फ्यू मिनट्स के अंदर ही बन जाता है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट में। तो यहां पर pan card को डाउनलोड करने के लिए चेक स्टेटस डाउनलोड पैन का जो ऑप्शन दिया गया है इस पर क्लिक करेंगे। अब यहां पर हमें अपना जो आधार नंबर है 12 डिजिट का फिल करना है और कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब जैसे हमने कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक किया है तो अब हमारे मोबाइल फ़ोन को वेरीफाई करने के लिए एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, जिसको हमें यहाँ पर फिल करना है और कंटिन्यू के टैब पे क्लिक कर देना है। तो इतना करते ही आप देखोगे कि यहाँ पर हमको ग्रीन कलर का कुछ मैसेज आ गया है कि पैन हमारा जो अलॉट है वो हो चुका है।
और यहाँ पर डाउनलोड ई पैन का ऑप्शन दिया गया है, या फिर अगर आपको पैन देखना है तो व्यू ई पैन का ऑप्शन दिया गया है। अब जैसे कि हमने यहाँ पर डाउनलोड ई पैन के ऑप्शन पे क्लिक किया है तो हमारा जो pan card है आप देखोगे कि डाउनलोड हो चुका है। अब यहाँ पर अगर आपका जो pan card है वो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के जरिए जारी किया गया था तो इस तरीके से आप डाउनलोड कर सकते हो। अब अगर आपका जो pan card है वो NSDL के जरिए जारी किया गया है तो उसका जो लिंक है मैंने video के डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है। जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप सभी के सामने डाउनलोड ई पैन का जो पेज है वो आ जाता है। यहाँ पर आप देखोगे कि आपको बताया गया है कि 30 डेज़ के अंदर अगर आपका pan card बना हुआ है तो यहाँ पर आप सभी लोग अपने जो pan card को फ्री में ही डाउनलोड कर सकते हो। अब यहाँ पर 30 डेज़ से अगर आपका pan card बने हुए ज़्यादा हो चुका है तो मात्र यहाँ पर एट रुपीज़ छब्बीस पैसे का पेमेंट करना होगा। इसके बाद में पैन को आप डाउनलोड कर पाओगे। तो यहाँ पर डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले तो कैपिटल लेटर्स में हमें अपना जो पैन नंबर है वो इंटर करना है। इसी के साथ में आधार नंबर यहाँ पर हमें अपना इंटर कर देना है। डेट ऑफ बर्थ का जो भी मंथ है चूज़ करना है। ईयर ऑफ बर्थ के सेक्शन में हमारा जो बर्थ ईयर है फिल कर देना है। जीएसटी नंबर का जो ऑप्शन है वो ऑप्शनल है, इसमें कुछ भी आपको इंटर करने की ज़रूरत नहीं है। टर्म एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करने के लिए इस आइकन पे आपको क्लिक करना है। नीचे की तरफ आना है तो यहाँ पर आपको एक कैप्चा कोड दिखाया गया होगा। ये जो कैप्चा कोड है कैपिटल स्मॉल जैसा आपको दिखाया गया है सेम वैसे इंटर करना है और सबमिट की टैब पे क्लिक करना है। तो अब जैसे हमने सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक किया है तो हमारे जो पैन रिकॉर्ड हैं यहाँ पर फेच हो चुके हैं। अब यहाँ पर आप सभी को ये देखने को मिल जाता है कि आपके pan card से कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है, ईमेल आईडी कौन सी लिंक है। अब यहाँ पर आप सभी को ये जो pan card है डाउनलोड करने के लिए अपना जो वेरिफिकेशन है वो कराना होगा कि आप ही इसके मालिक हो। तो यहाँ पर आप सभी को दो ऑप्शन दिए गए हैं, आप चाहो तो ईमेल आईडी पर ओटीपी प्राप्त कर सकते हो या फिर मोबाइल नंबर के जरिए वेरिफिकेशन कर सकते हो। तो यहाँ पर जैसे कि हम चाहते हैं मोबाइल पे ओटीपी आ जाए, इसके लिए हम मोबाइल का ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। टर्म एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करने के लिए इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, जनरेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देखोगे कि हमारे मोबाइल फ़ोन पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है, जो कि यहाँ पर विद इन टेन मिनट हमको फिल करना है। वैलिडेट के टैब पे क्लिक करेंगे तो आप सभी का जो pan card अगर 30 डेज़ के अंदर बना होगा तो यहाँ पर डायरेक्टली आपको डाउनलोड का जो ऑप्शन है वो आ जाएगा। अब यहाँ पर अगर आपका जो pan card है ज़्यादा दिन हो चुके हैं तो paid e PAN download facility का जो ऑप्शन है वो आएगा, जहाँ पर आपको दो पेमेंट गेटवे मिलेंगे, जिसमें कि आप पेटीएम या फिर बिलडेस्क का यूज़ करके आपको जो एट रुपीज़ का पेमेंट करना है वो करना होगा, जिसके लिए हमने यहाँ पर अभी जैसे कि पेटीएम का जो ऑप्शन है वो सेलेक्ट किया है। यहाँ पर ये जो पेमेंट है गूगल पे, फ़ोन पे या फिर हम अपने क्रेडिट कार्ड से कर सकते हैं। तो नीचे की तरफ आना है, पेमेंट करने के लिए I agree के ऑप्शन पे क्लिक करना है और प्रोसीड पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर पे कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप चाहो तो क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हो या फिर जो भी पेमेंट मेथड आप यूज़ करने वाले हो, नीचे की तरफ आपको ऑप्शन दिए गए हैं।
तो जैसे कि हम यहाँ पर यूपीआई के ज़रिए पेमेंट करना चाहते हैं और यहाँ पर क्यूआर कोड को हमने स्कैन किया है और ये जो पेज है ऑटोमेटिक रिडायरेक्ट होगा। आप यहाँ पर देखोगे यहाँ पर हमारा जो पेमेंट है वो सक्सेसफुली हो चुका है। इसी के साथ में आप देखोगे कि हमारी जो ट्रांजेक्शन आईडी है वो भी जनरेट होकर के आ चुकी है। तो यहाँ पर हम कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो अगला जो पेज आता है generate and print payment receipt का, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखोगे कि आठ रुपये का जो हमने ऑनलाइन पेमेंट किया है उसकी जो रिसिप्ट है वो जनरेट होकर के आ चुकी है। आप चाहो तो इसे डाउनलोड पीडीएफ के ऑप्शन पे क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हो, या फिर pan card को डाउनलोड करने के लिए आप देखोगे कि ऊपर की तरफ डाउनलोड ई पैन का जो ऑप्शन है वो यहाँ पर आ चुका है, जिसपे मैंने जैसे ही क्लिक किया है तो यहाँ पर हमें बताया गया है कि हम अपना जो pan card है वो एक्सएमएल फॉर्मेट में या फिर पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने जैसे कि पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड करने के लिए क्लिक किया है तो यहाँ पर pan card को सेव करने का जो ऑप्शन है वो आ चुका है। अब यहाँ पर पैन फाइल को जब भी हम ओपन करेंगे तो यहाँ पर हमसे एक पासवर्ड मांगा जाएगा, जो कि जब आपने डाउनलोड किया वहां पर बताया गया था कि आपको अपनी जो डेट ऑफ बर्थ है विदाउट एनी सिंबल के यहाँ पर D D M M Y Y कुछ इस तरीके से फिल करना है और इसके बाद में सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आप यहाँ पर देखोगे कि pan card की जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से ई फाइल जारी की गई यहाँ पर डाउनलोड हो चुकी है। नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पर आपको अपना जो pan card है वो देखने को मिल जाता है। अब इसी तरीके से अगर आपका इन दोनों प्रोसेस से pan card download नहीं हो पाता है, आपका जो pan card है जैसे कि uti के जरिए जारी किया गया है, तो यहाँ पर uti का जो ऑप्शन है मैंने दिया है उस पर क्लिक करोगे तो uti e PAN download करने की जो वेबसाइट है वो आ जाएगी। जिस तरीके से हमने nsdl का pan card download किया है कुछ उस तरीके से ही आप अपना जो pan card है इस वेबसाइट के जरिए भी डाउनलोड कर सकते हो।
तो इस तरीके से आप सभी लोग अपना जो pan card है उसको ऑनलाइन ही डाउनलोड कर सकते हो। अब pan card की फिजिकल कॉपी अगर आपको मंगाना है तो फिफ्टी रुपीज़ का फीस का पेमेंट करके आप घर के पते पर मंगा सकते हो, जो कि प्लास्टिक का पीवीसी कार्ड आपको मिल जाएगा। अब अगर आपको वो video देखना है तो video के डिस्क्रिप्शन में उसका जो लिंक है वो मैंने दे रखा है, या फिर अगर आपको करेक्शन करना है तो उसका भी video मैंने पहले ही रिकॉर्ड कर रखा है। video का डिस्क्रिप्शन अगर आप चेक करोगे तो वहां पर हमारे अन्य वीडियोज के जो लिंक हैं मिल जाएंगे। बाकी आज का video आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइएगा। आपके मन में कोई भी सवाल है या कोई सुझाव है वो भी आप मुझे लिख सकते हैं। और हम मिलते हैं अपने एक नए video में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।